नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IAS Prep पे। देखिए, कुछ महत्वपूर्ण न्यूज़ है जिनको डिस्कस करना मैंने अनिवार्य समझा, इसी कारण से डिस्कस कर रहा हूँ। देखिए, यहाँ पर UPPCS से न्यूज़ आ रही है, ये अमर उजाला में प्रकाशित हुई कि दिसंबर के अंत तक लंबित परीक्षा परिणाम जारी करने की लोक सेवा आयोग की योजना है। एक महत्वपूर्ण ये है, तो जो भी परिणाम है वो बचे हुए वो जारी हो जाएंगे। और इसके अलावा एक RO और ARO से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ है कि RO ARO परीक्षा की जांच में आयोग ने आख्या दे दी है, है ना। और जो 2016 के प्रारंभिक प्रश्न, प्रारंभिक परीक्षा के जो प्रश्न पत्र थे उनका व्हाट्सएप पे माना गया था कि वायरल हुए थे और लीक हो गया था पेपर, तो ये जांच हो रही है। और ARO परीक्षा में ओ लेवल सर्टिफिकेट हटाने का भी प्रस्ताव रखा गया है, यानी कि वहां से RO ARO की परीक्षा में जो ओ लेवल का सर्टिफिकेट अनिवार्य था उसको हटाने का की बात चल रही है। और इसकी कोई ज़रूरत भी नहीं थी, ये तो फालतू में रख दिया गया था। और बहुत सारे अभ्यर्थी जो ओ लेवल वाले नहीं हैं उनको इससे नुकसान होता था, वो वैकेंसी में ऐसी पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं होते थे। तो ये एक न्यूज़ थी जो इम्पोर्टेंट है। और इसमें एक न्यूज़ है कि सीरीज ना भरने से मिला जीरो नंबर। RO ARO परीक्षा 2014 का परिणाम जारी होने के बाद अभ्यर्थियों में परिणाम में धांधली का आरोप लगाया था। अभ्यर्थियों का कहना था कि किसी को शून्य अंक मिला और किसी को पूरे नंबर दे दिए गए। शिकायत पर आयोग ने सचिव जगदीश सिंह जो है उन्होंने परीक्षा नियंत्रक से इसकी जांच कराई। जांच पूरी होने के बाद पता चला कि जिन अभ्यर्थियों को जीरो अंक मिला है उन्होंने ओएमआर में सीरीज नहीं भरी थी। तो आप लोग बहुत अच्छे से सीरीज भरा करिए, क्योंकि आपने कुछ भी किया अगर सीरीज नहीं भरा तो दिक्कत हो सकती है। और दूसरी न्यूज़ हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन इसको फिर से मैं आपको बताना चाहता हूँ। बहुत बड़ा बदलाव हो रहा है ये, और ये बदलाव ये है कि PCS का जो इंटरव्यू है वो 200 की बजाय अब 100 नंबरों का होगा। एक वीडियो पहले भी मैं इस पर अभी जारी कर चुका था, लेकिन तब वो हमको साइट पे न्यूज़ मिली थी, अभी अमर उजाला में मिली है। और अधिकतम 100 अंकों का साक्षात्कार होगा, लिखित परीक्षा का महत्व बढ़ जाएगा, गड़बड़ी की आशंका जो है वो कम हो जाएगी। साढ़े पांच हजार पदों का RESULT जल्दी जारी होगा, सीरीज न भरने से मिला जीरो अंक हम देख ही चुके हैं। और भी जो पैटर्न है इसमें देखिए ये भी लिखा है कि अधिकतम 12.2% अंक ही इंटरव्यू में दिए जा सकते हैं, ऐसा नियमावली है, लेकिन अभी तक इसका पालन नहीं किया जा सकता है, आ, किया जाता था। तो इन्होंने कहा है अब इसका पालन किया जाएगा। 200 अंकों के बजाय केवल 100 नंबर का इंटरव्यू होगा। PCS मुख्य परीक्षा में केवल एक ऑप्शनल पेपर होगा, ठीक है ना। ये भी एक बड़ी न्यूज है। आप लोग इसी के हिसाब से तैयारी करिए। IAS Prep पर आपको समय समय पर ऐसे अपडेट मिलेंगे, और केवल अपडेट ही नहीं मिलेंगे, हम आपकी तैयारी के प्रति प्रतिबद्ध हैं, और खास करके ऐसे लोगों के लिए जिनको इसकी आवश्यकता है, जिनके पास पैसे नहीं है, जिनके पास संसाधन की कमी है, जो दूर क्लास करने नहीं जा सकते, इंटीरियर रिमोट एरियाज में रहते हैं, तो उनके लिए IAS Prep व्यवस्था कर रहा है। धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे, आपके सहयोग की जरूरत है। तो ये दोनों न्यूज़ इंपॉर्टेंट थी, आप तक शेयर करना चाहता था। आप अच्छी लगेगी तो लोगों तक पहुंचाइएगा, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण न्यूज़ है ये, ठीक है। और आप इसी हिसाब से अब तैयारी स्टार्ट करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।